हालेलुया प्रेज द लॉर्ड और परमेश्वर का धन्यवाद हो इस सुंदर समय के लिए, सुंदर संगति के लिए। परमेश्वर की ओर से हमें यह अवसर मिला है। परमेश्वर ने हमें एक बार फिर से यह अवसर दिया है कि हम परमेश्वर की क्या कर सकें, आराधना कर सकें, परमेश्वर की हम महिमा कर सकें। प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जय मसीह की आप सबों को, भाई दीपक लाल, जय मसीह की। इस समय हम आ, थोड़ा आ, किसी परिवार में आए हुए हैं और जबकि अब हमारा समय हो चुका था कि हम परमेश्वर की आराधना करें, परमेश्वर की महिमा करें। सो बहन सीमा सब लोग प्रभु आपको बहुत आशीष दे बहन। सिस्टर कुसुम साहब, प्रभु आपको बहुत आशीष दे। आज हम थोड़ा सा घर से बाहर हैं और खुदा के कलाम में से आज हम पढ़ने के लिए निकालेंगे। चलिए पहले हम प्रार्थना करेंगे। सिस्टर रेणुका साइलेस, प्रभु आपको बहुत आशीष दे, बहुत बरकत दे, अपने अनुग्रह में रखे। और <clears throat> क्योंकि समय और असमय मुझे और आपको क्या करना है, जागते रहना है। समय और असमय हमें परमेश्वर की महिमा करनी है। वो परमेश्वर का कलाम कहता है जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तो आइए हम सब पहले प्रार्थना में चलेंगे, उसके बाद वचन में चलेंगे। प्रेज द लॉर्ड. सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, तेरे को धन्यवाद देते हैं प्रभु, तेरी उपस्थिति के लिए, तेरे प्रेम के लिए, तेरी दया के लिए और तेरी करुणा के लिए प्रभु के तूने आज तक हमें संभाल के रखा, अपने अनुग्रह में रखा। पिता तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु। तुझसे प्रार्थना करते हैं प्यारे प्रभु, जबकि हमारे सारे Daily Devotion में हमारे सारे प्यारे भाई बहन आए हुए, खुदावंद हर एक को मैं आपके हाथों में देता हूँ। खुदावंद आप सबकी सहायता कीजिएगा, मदद कीजिए, अपना अनुग्रह दीजिए। और प्रभु आपके दर्शन में, आपकी अगुवाई में सब लोग प्रभु यीशु मसीह चलने पाए। पिता परमेश्वर प्रार्थना करते हैं आपका दर्शन, आपकी अगुवाई हम सबको मिलती जाए। खुदावंद हर पल हर क्षण आप हमारे साथ रहे। आपकी उपस्थिति के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ प्रभु कि आपकी उपस्थिति हमारे साथ बनी रहे। खुदावंद जितने मेरे प्यारे भाई बहन इस समय ऑनलाइन है और खुदावंद मैं सबके जीवन के लिए धन्यवाद देता हूँ, विशेषकर धन्यवाद देता हूँ वेरोनिका माइकल आंटी के लिए। प्यारे प्रभु जब उनके परिवार में आए हैं और आज आंटी का जन्मदिन है, खुदावंद तेरा धन्यवाद देते हैं कि प्रभु तूने उनको उम्र की दराजी दी है, तेरी उपस्थिति उनके जीवन में रही है, तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु। बड़े विश्वास के साथ पिताजी के सम्मुख यीशु जी के नाम से पवित्र आत्मा की अगुवाई में इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. और परमेश्वर का धन्यवाद हो इस सुंदर समय के लिए। और आज मेरे साथ निकलने निकालेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका तीसरा अध्याय, और वो कहता है यीशु निकोदेमुस, उसकी क्या क्या है स्थिति? निकोदेमुस यीशु मसीह के पास आया निकोदेमुस और वो कहता है, फरीसी में, फरीसियों में निकोदेमुस नाम का एक मनुष्य था जो यहूदियों का सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, हे रब्बी, हम जानते हैं कि तू परमेश्वर की ओर से गुरु होकर आया है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। देखिए, खुदा का वचन मुझे और आपको हर बातों को समझाता है, लेकिन मैं और आप उसको कितना समझ पाते हैं। और खुदा का कलाम कहता है मेरे प्रियो, निकोदेमुस जो कि एक फरीसी, फरीसियों में का एक सरदार था। हालेलुया, जी हाँ, फरीसियों का वो सरदार था। और फरीसियों का सरदार होने के बाद वो क्या कर, क्या था कि वो, वो, वो जो था निकोदेमुस जो था फरीसियों का सरदार था, और वहां पर वो सरदार होने के कारण से वो यीशु मसीह की बातों को देखता था, जानता था। और उसने एक बड़ी सुंदर बात कही है वहां पर खुदा के कलाम में, वो रात को यीशु मसीह के पास आता है। क्यों रात को क्यों आता है, दिन में क्यों नहीं आया? मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, मैं और आप, मैं और आप कौन है? मैं और आप, आ, अगर हम दिन में किसी के पास जाते हैं तो कोई डर वाली बात नहीं है, लेकिन जब मैं और आप रात्रि में किसी के पास जाते हैं तो बहुत डर की बात होती है। तब हम, तब, तब शक के दायरे में कोई ना कोई चीज आ जाती है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि शक का शक बनता है रात को। रात को क्यों जा रहा है? रात अंधकार में कौन आता? अंधकार में शैतान आता। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अंधकार में शैतान होता और कोई नहीं होता। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और वो कहता है आके, हे रब्बी, हम जानते कि तू परमेश्वर की ओर से गुरु होकर आया, क्योंकि जो कोई चिन्हों को तू दिखाता है वो परमेश्वर और उसके साथ ना तो कोई दिखा सकता है। हालेलुया, कितनी खूबसूरत बात। निकोदेमुस जानता था, निकोदेम-, निकोदेमुस जो था वो जान गया था इस बात को कि प्रभु यीशु मसीह के साथ परमेश्वर पिता है, और वो परमेश्वर पिता के द्वारा ही क्या करता है, वो चिन्हों को दिखाता है। हालेलुया, ऐसे नहीं दिखा रहा है वो। वो कहता है कि क्योंकि कोई इन चिन्हों को जो तू दिखाता है यदि परमेश्वर उसके साथ ना हो तो नहीं दिखा सकता। हालेलुया, कितनी खूबसूरत बात थी। वो जान गया था इस बात को कि प्रभु यीशु मसीह के साथ परमेश्वर पिता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। जी हाँ, मेरे और आपके साथ जब प्या-, प्यार, अ, पिता परमेश्वर होता है मेरे प्रियो, तो मैं और आपके साथ कोई कठिनाई हो ही नहीं सकती, परेशानी हो ही नहीं सकती। और हमारे साथ जब प्रभु होता है तो हमारे जीवन में परमेश्वर की उपस्थिति क्या होती है, दिखाई देती है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर का धन्यवाद हो। जी हाँ, प्रेज द लॉर्ड।
Ruchi Pokhliyar sister, praise the Lord. प्रभु आपको बहुत आशीष दे। Praise the Lord Ruchi sister. और आ, इस रात्रि में जुड़ने के लिए परमेश्वर आपको बहुत आशीष दे बहन। और आप जो बिजनेस कर रही हैं, जो काम कर रही हैं, प्रभु उस पर बहुत आशीष और बरकत दे। हम रोज प्रार्थना करते हैं इस बात के लिए। हालेलुया बहन, बहन आपके लिए भी धन्यवाद हो। और वो कहता है, यीशु ने उसको उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे में से न जन्मे तो परमेश्वर के राज्य को नहीं देख सकता। हालेलुया। अब नए सिरे से जन्मने, जन्म लेने का अर्थ है मेरे प्रियो, क्या अर्थ है? जब तक मैं और आप प्रभु यीशु मसीह के बदन में गठे नहीं जाते, और गठेंगे किस प्रकार से? जब उसके, उसका बपतिस्मा लेंगे। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. और निकोदेमुस जबकि दुनियावी तरीके से सोचा था, और निकोदेमुस ने कहा क्या, क्या कहा? और निकोदेमुस ने कहा कि अरे कैसे हो सकता है कि कौन सा बूढ़ा व्यक्ति जो है अपनी माँ के गर्भ में कैसे दोबारा जा सकता है? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने यहाँ दूसरी बात कही। हालेलुया। और वो कहता है, यीशु मसीह ने उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जब तक कोई जल और आत्मा से न जन्मे वह परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह जब, जब अपनी सेवा के लिए गया तो उसने क्या करा? यूहन्ना बपतिस्मा दाता के द्वारा क्या लिया? बैप्टिज्म लिया। हालेलुया। और उससे वो उसको बपतिस्मा मिला। प्रेज द लॉर्ड. और यहाँ भी वो कह रहा है कि मैं तुमसे सच कहकर, जब तक कोई जल और आत्मा से, जल और आत्मा से कोई, जब तक कि कोई बपतिस्मा न ले तो तब तक वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता, क्योंकि जो शरीर से जन्मा है वो शरीर और जो आत्मा से जन्मा है वो आत्मा है। अचंभा ना कर, मैंने तो उससे नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है। जी हाँ, क्या होता है कि हम बैप्टिज्म लेने के बाद भी, हम बपतिस्मा लेने के बाद भी वही गलत काम, वही गलत चीजें, वही गलत काम करने लगते हैं। झूठ बोलना, व्यभिचार करना, बुरी बातों में, में सहयोग करना, ये मेरे और आपकी जिंदगी है। तो मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, बपतिस्मा लेकर के अगर आप अपना जीवन जब तक नहीं, नहीं बदलेंगे तब तक, तब तक क्या होगा? तब तक आपका नया जन्म नहीं हो सकता। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. जितने मेरे प्यारे भाई बहन जुड़ रहे हैं, खुदावंद आप सबों को आशीष दीजिए, दीजिए पिता परमेश्वर आपका अनुग्रह बना रहे। और देखिए वचन कहता है, और निकोदेमुस ने कहा, निकोदेमुस ने कहा ये कैसे हो सकता है? निकोदेमुस कह रहा है ये कैसे हो सकता है कि मैं दोबारा माँ के घर में चला जाऊं? लेकिन मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, यहाँ पर ये बात नहीं थी। नए जन्म ये है कि हम उन बातों को, उन गलत चीजों को क्या करें, छोड़ दे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और वो कहता है मैं आ, दसवां पद कहता है, उसने कहा, तू इज़राइलियों का गुरु होकर क्या इन बातों को नहीं समझता? हालेलुया। और वो सोलहवें पद को देखें, सोलह पद क्या कहता है, बड़ी खूबसूरत बात है। Praise the Lord Savita Clement sister, प्रभु आपको बहुत आशीष दे बहन। प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की, जय मसीह की। और वो कहता है क्योंकि परमेश्वर ने तीन सोलह क्या है, यूहन्ना तीन सोलह जो है की वर्स है। प्रेज द लॉर्ड, क्या है? की वर्स है। खुदावंद का धन्यवाद हो, वो की वर्स परमेश्वर ने मुझे और आपको दिया। हालेलुया। जी हाँ, की वर्स दी है परमेश्वर ने मुझे और आपको। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. और क्या की वर्स दी है? उसने कहा है कि क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा, उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नष्ट ना हो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. बिल्कुल सविता सिस्टर, मैं प्रार्थना करूंगा आ, बेटे अर्णव के लिए। तो आइए हम पहले प्रार्थना करें, सिस्टर ने बोला, उसके बाद फिर हम आगे वचन में चलेंगे। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद, धन्यवाद और तेरा धन्यवाद करते हैं खुदावंद, तेरे आपे, तेरे अनुग्रह के लिए, तेरी आशीष के लिए, तेरी बरकत के लिए प्रभु, कि तूने बेटे अर्नव को एक नया वॉइस दिखाया। पिता परमेश्वर, तेरा अनुग्रह, तेरी आशीष और तेरी बरकत उस बेटे पे होने पाए। प्यारे प्रभु, उस बच्चे को अच्छा स्वास्थ्य दे और वो प्रभु यीशु मसीह आप में बढ़ने पाए। पिता, वो बेटा तेरा आप में बढ़ने पाए। पिता परमेश्वर, आप उसकी अगुवाई करें, रहनुमाई करें, सामर्थ्य हाथ में संभालें और अपनी दया और दृष्टि और करुणा उसके जीवन पर बना के रखे। अच्छा स्वास्थ्य दे, जैसे पिछले साल में खुदावंद तूने संभाला, इस नए वर्ष में तू उसको आशीष और बरकत देना। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रभु तेरी दया उस बच्चे पर होने पाए। यीशु मसीह के पवित्र मीठे नाम में मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. और कहता है क्योंकि जगत, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा। हालेलुया, कैसा प्रेम रखा कि जो कोई, जो कोई, अब वो कोई भी हो, प्रेज द लॉर्ड, कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी हो, परमेश्वर उसको, जो परमेश्वर यीशु मसीह के पास आएगा, जो खुदा के बेटे यीशु मसीह के पास आएगा, वो क्या पाएगा? जीवन पाएगा। प्रेज द लॉर्ड. वो कह रहा है क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसको अपना इकलौता पुत्र दिया। हाँ प्रभु परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र यीशु मसीह को मुझे और आपको दे दिया ताकि हम उस पर विश्वास करें और जीवन पाए और बहुतायत का जीवन पाए। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, परमेश्वर का धन्यवाद हो। और वो कहता है ताकि जो कोई विश्वास करे वो, वो नष्ट ना हो। अब जय, जैसे कि जो कोई से मैंने हमेशा इस बात को कहता जो कोई, चाहे वो पुरुष हो, चाहे महिला हो, चाहे कोई भी कास्ट का हो, कोई भी जाति का हो। प्रेज द लॉर्ड सिस्टर, मैं रिसीव करता हूं आपकी आशीषों के लिए, बरकतों के लिए। कैसे भी हालत हो, कैसा भी हो, परमेश्वर उसको आशीष देगा। हालेलुया, उसे जीवन देगा। और कैसे देगा जीवन? अनंत जीवन देगा। हालेलुया। खुदावंद का कितना खूबसूरत बात है कि वो अनंत जीवन देगा। प्रेज द लॉर्ड जी हाँ, वो अनंत जीवन देगा जो कोई इस पर विश्वास करेगा। और सत्रहवां पद कहता है, परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए नहीं भेजा कि जगत में दंड की आज्ञा दे, परंतु इसलिए कि उसके द्वारा उद्धार पाए। हालेलुया। और हम देखकर, और हम किसी उसमें देख लें, क्या होता है कि बस क्या हुआ, उन्होंने, परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए भेजा कि लोग उद्धार पाए, जीवन पाए और बहुतायत का जीवन पाए। हम किसी और कास्ट में देख ले, अगर किसी ने भी गलत किया, किसी ने भी कुछ किया, उसका नरसंहार कर दिया। मेरा और आपका यीशु मसीह, मेरा और आपका यीशु मसीह नर संवारने आया है, नरसंहार करने नहीं आया। मेरे प्रियो, नर को संवारने आया है। और जगह और जगह पे आप देख लीजिए, अगर किसी ने कोई अत्याचार, किसी से कोई गलती हो गई, किसी से कोई गुनाह हो गया, उसकी गर्दन जड़ से उड़ा दी गई। लेकिन मेरा और आपका यीशु मसीह क्या देने आया? जीवन देने आया और बहुतायत का जीवन देने आया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो। मेरा और आपका यीशु मसीह जीवन देने आया है, वो किसी को दंड देने नहीं आया। उसने तो अपने हमारे गुनाहों का दंड, हमारी गलतियों का दंड, हमारे पापों को अपने ऊपर ले लिया। हालेलुया। कोई ऐसा है? कोई ऐसा है जिसने जिसने भी मेरे और आपके गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया हो? लेकिन हम हम कहते हैं कि मेरा और आपका प्रभु यीशु मसीह कैसा है? उसने हमें जीवन दिया और बहुतायत का जीवन दिया और हमारे सब गुनाह, हमारे सब गुनाह उसने अपने ऊपर ले लिए। उसके हाथों में कील ठोकी गई, जो कील मेरे ठोकनी थी वो कील उसके ठोकी गई, जो जो भाला मेरे चुबा चुबाया जाना था वो भाला उसके चुबाया गया। मेरी दाढ़ी को, मेरी मूछों को नोचा जाना था, लेकिन मेरी खातिर मेरे यीशु मसीह ने क्या करा? मेरी अपनी दाढ़ी को नहीं छुपाया। हालेलुया। कोई ऐसा है? कोई भी अपना इतना सगा नहीं जो मेरे और आपके गुनाहों के लिए अपने प्राणों को दे दे। प्रेज द लॉर्ड. केवल यीशु मसीह है। हालेलुया। इस समय मेरे और आपको समझने <coughs> समझने की बात है। अठारहवां पद कहता है, जो उस पर विश्वास करता है उस पर दंड की आज्ञा नहीं। अब एक बात सवाल ये उठता है, हम हम मसीहों के लिए हम कितना विश्वास करते हैं उसके ऊपर, कितना हम उसको जानते हैं, खुदा के वचन को पढ़ते हैं, लेकिन उस वचन पर हम चलते नहीं हैं। क्यों नहीं चलते? क्यों हम पर विश्वास नहीं है। मेरे प्रियो, मैं बड़ी सख्ती से इस बात को कहना चाहता हूं कि हम मसीहों में विश्वास की कमी है। अगर विश्वास करेंगे तो वो कह रहा हम पर दंड की आज्ञा नहीं है, और अगर हम विश्वास नहीं करेंगे तो सौ प्रतिशत दंड की आज्ञा है। Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.
और जो विश्वास करेगा उस पर दंड की आज्ञा नहीं है, परंतु जो उस पर विश्वास नहीं करता वो दोषी ठहर चुका। और जो भी, जी हाँ, जो भी यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करता वो क्या है? दंडित ठहर चुका है, दोषी ठहर चुका है। हालेलुया। इसलिए कि उसने परमेश्वर के इकलौते पुत्र पर विश्वास नहीं किया, इसलिए दंड के योग्य ठहर गया, क्योंकि उसने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास नहीं किया। प्रभु यीशु मसीह कौन है? प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर पिता का इकलौता पुत्र है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. जी हाँ, वो इकलौता पुत्र है प्रभु यीशु मसीह। और मेरे और आपके प्रभु यीशु मसीह जीवन देने आया है, बहुतायत का जीवन देने आया। उसने कोड़े खाए, उसने कोड़े खाए मेरे लिए, उसके हाथों को छेदा गया मेरे लिए, उसके मुंह पर थूका गया मेरे लिए। हालेलुया। क्या आपने उसकी उस रोजों के समय में, जब हम रोजों के काल में चल रहे हैं मेरे प्रियो, तो क्या आप अपने आप को जांच रहे हैं इस समय? क्या आप अपने आप को देख रहे हैं कि या बस मीटिंग्स में जा रहे हैं, मिठाई बिस्किट खा रहे हैं और ये जीवन चल रहा है? प्रचार सुना और खत्म, दिमाग से निकल गया, कानों से सुना और निकल गया कान से। नहीं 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 मेरे प्रियो, अगर आप ऐसा करते हैं तो आप धोखे में हैं। ये समय रोजों का समय अपने आप को जांचने का समय है मेरे प्रियो, अपने आप को देखने का समय। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. कहता है, उन्नीस पद कहता है, और दंड की आज्ञा का कारण यह है कि ज्योति जगत में आई और मनुष्य ने अंधकार को ज्योति से अधिक प्रिय जाना, क्योंकि उनके काम बुरे थे। जी हाँ, जितने भी बुरे काम होते हैं वो रात्रि में किए जाते हैं, जो अंधेरे में किए जाते हैं। और मेरा प्रभु यीशु मसीह कौन है? ज्योति है। यीशु मसीह मेरे और आपका ज्योति है मेरे प्रियो। प्रेज द लॉर्ड. और अगर मेरे और आपके जीवन में ज्योति होगी, क्यों चर्च में रोशनी जलाई जाती है? क्यों यहाँ पर हम रोशनी में बैठे हैं? क्योंकि यहाँ उजाला होगा तो प्रभु यीशु मसीह ज्योति के रूप में मेरे और आपके जीवन में। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. खुदावंद का धन्यवाद दीजिए, खुदावंद का धन्यवाद दीजिए मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, कि खुदा ने कितनी मोहब्बत मुझसे की है और आपसे की है। रात्रि में जो है बुरे काम होते हैं, इसलिए वो कह रहा है मनुष्य ने, लेकिन हम दुनिया के लोगों ने अंधेरे को पसंद किया, अंधेरे को पसंद किया। और लोगों ने बरअब्बा को कहा कि बरअब्बा को छोड़ दे, जीवन को जीवन को सूली पर चढ़ने के दे दिया और मृत्यु को अपने हिस्से में ले लिया। <clears throat> मृत्यु को अपने हिस्से में ले लिया। क्यों ले लिया? क्योंकि वो जानते नहीं थे कि ज्योति यीशु मसीह है। उन्होंने कहा यीशु को बलिदान कर दे, यीशु को सूली पर चढ़ा दे, पिलातुस से कहा, और बरअब्बा को मेरी खातिर छोड़ दे, बरअब्बा को हमारे लिए छोड़ दे। उन्होंने कहा कि मनुष्य ने अंधकार को ज्योति से अधिक जाना, क्योंकि उनके काम बुरे थे। क्योंकि जो कोई बुराई करता है वो ज्योति से बैर रखता है, और जो ज्योति निकट ज्योति निकट नहीं, ज्योति के निकट नहीं आता। जी हाँ, जब मैं और आप यीशु मसीह के निकट नहीं आते तो मेरे और आपके जीवन में खालीपन है, मेरे और आपके जीवन बर्बाद है। और जिनके पास यीशु मसीह है, जिनके पास यीशु मसीह है, समझ लीजिए उनके पास जीवन है, उनके घरों पर आशीष है, उनके घरों पर बरकत है। मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, जान लीजिए कि प्रभु आपके साथ है। हालेलुया। तो जीवन में कभी कोई कमी घटी नहीं होगी, कठिनाइयां आएंगी जरूर, परेशानियां आएंगी जरूर, लेकिन वो उसमें से निकासी दे देगा आपको, क्योंकि आपके पास ज्योति है, आपके पास जीवित यीशु मसीह है। Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर का धन्यवाद हो। और बीसवां पद कहता है, क्योंकि जो कोई बुराई करता है, हालेलुया, जो लोग बुराई करते हैं, जो बुरे हैं, गाली देने वाले, बुराई करने वाले, पाप करने वाले, व्यभिचार करने वाले, ये सब बुरे लोग हैं मेरे प्रियो। और वो क्या करते हैं, वो ज्योति से बैर रखते हैं और ज्योति के निकट नहीं आते। ऐसा ना हो कि उनके कामों से उन पर दोष लगाया जाए, उनके काम, ऐसा ना हो कि उसके ऊपर कामों का दोष लगा जाए। प्रेज द लॉर्ड. जी हाँ, जब मैं और आप अंधकार में होंगे, जब मेरे और आपके जीवन में भी यीशु मसीह नहीं होगा, तो समझ लीजिए कि हम दोषी ठहर गए। हालेलुया। और इक्कीसवां पद कहता है, परंतु जो सत्य पर चलता है वो ज्योति के निकट चलता है, ताकि उसके काम प्रकट हो और परमेश्वर की ओर से किए जा, किए गए हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और वो कहता है कि जो सत्य पर चलता है, क्या मैं और आप सत्य पर चलते हैं? क्या मैं और आप ईमानदारी से चलते हैं? क्या मैं और आप कितनी बार दिन में झूठ बोलते हैं? मैं और आप कितनी बार सत्य पर चलते हैं? मुझे और आपको कहने की जरूरत नहीं, मुझे और आपको अपने वचन के अनुसार, वचन के अनुसार हमें जांचना है अपने आप को। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो। और वो ज्योति के निकट आता है ताकि उसके काम पर, अगर जो ईमानदार व्यक्ति होगा, जो सत्य पर चलने वाला व्यक्ति होगा, वो ज्योति में रहेगा, वो रोशनी में रहेगा, कभी अंधकार में काम नहीं करेगा। प्रेज द लॉर्ड, क्योंकि उसके पास सत्य है और सत्य कौन है? यीशु मसीह है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. यीशु मसीह सत्य है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रभु आप सबों को बहुत आशीष दे। आइए हम सब प्रार्थना में चलेंगे। हालेलुया। और आज परमेश्वर का मैं धन्यवाद देता हूँ, प्रभु का धन्यवाद देता हूँ अपने सारे प्रिय भाई बहनों का। मैं जबकि आईवन आंटी के घर के सामने बाहर खड़ा हुआ हूँ और गाड़ी में से प्रचार कर रहा हूँ, वो लोग अंदर हैं और प्रचार को सुन रहे हैं। परमेश्वर आपको बहुत आशीष दे, क्योंकि खुदा को जो समय देगा, खुदा को जो खुदा के सम्मुख रहेगा, वो आशीष पाएगा, उम्र की दराजी पाएगा, वो जीवन में आगे बढ़ेगा, उसको किसी बात की कमी घटी नहीं होगी। ये मैं विश्वास से करता हूँ, कहता हूँ, क्योंकि यीशु मसीह को, जो खुदा के कलाम को, खुदा की बातों को, खुदा के अनुसार चलेगा, खुदा की बातों को सुनेगा, वो व्यक्ति, वो वो परिवार, वो जीवन पाएँगे, आशीष पाएँगे, बरकती पाएँगे। भाई विजय विजय कुमार द्विवेदी, प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. परमेश्वर का धन्यवाद हो, प्रभु का धन्यवाद हो मेरे प्रियो। और आइए हम सब प्रार्थना करें, हम सब प्रार्थना करेंगे। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु जी, तेरी उपस्थिति के लिए, तेरे प्रेम के लिए, तेरी दया के लिए, जो वचन तूने हमें दिया खुदावंद, तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु। तूने यह अवसर दिया कि चाहे खुशी हो, चाहे परेशानी हो, चाहे कुछ हो, लेकिन हमें तेरे कलाम को लेके दस बजे आना है प्रभु, तेरे कलाम पर चलना है, तेरी आज्ञा के अनुसार चलना है प्रभु, जो वाचा बांधी हो उस वाचा के अनुसार चलना प्रभु, तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु। प्रार्थना करते हैं खुदावंद यीशु मसीह, जितने भी ऑनलाइन मेरे भाई बहन हैं प्रभु, हर एक के जीवन पर तेरी आशीष हो, हर एक के जीवन पर तेरी बरकत हो, अनुग्रह हो खुदावंद। प्रार्थना करते हैं जितने ऑफलाइन इसे देखेंगे प्रभु आशीष देना। विशेषकर प्रार्थना करता हूं मैं वेरोनिका आंटी के लिए और भाई अर्नव के लिए प्रभु इस बेटे पर और हमारी बुजुर्ग आंटी पर तेरी आशीष और बरकत हो, जबकि तूने इन इन दोनों दिन दोनों भाई बहनों को प्रभु जी एक नया साल दिखाया। प्रभु मैं तेरा धन्यवाद देता हूं प्रभु, तेरा धन्यवाद देता हूं प्रभु कि तूने इन्हें एक नया साल दिया है, तेरी ओर से उनको जीवन मिला है। पिता तेरा धन्यवाद देता हूं प्रभु। प्रार्थना करता हूं प्यारे प्रभु, तू आशीष देना, तू इन्हें बरकत देना, उम्र की दराजी देना, अच्छा स्वास्थ्य देना, हर बुरे बुरी परेशानी तकलीफों से निकालना प्रभु। प्रार्थना करते हैं अर्नव के लिए प्रभु जी, अर्नव पर प्रभु आज तेरी आशीष हो प्रभु। भाई अभी क्लेमेंट के बेटे के ऊपर तेरी आशीष हो प्रभु यीशु मसीह। प्रार्थना करते हैं उस बच्चे की पढ़ाई में, उनके कामों में आशीष और बरकत देना। जबकि हमारी बुजुर्ग आंटी माइकल आंटी खुदावंद यीशु मसीह पिता परमेश्वर बुजुर्गी के आलम में खुदावंद प्रभु अपने परिवार के साथ रहते हैं खुदावंद आशीष देना प्रभु, बरकत देना और अपने अनुग्रह में रखना और अच्छा स्वास्थ्य देना पूरे वर्ष के लिए। उन दोनों के जीवन की प्रभुता यीशु मसीह तेरे हाथ में सौंप देता हूँ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रभु मुझ जैसे व्यक्ति को इस्तेमाल किया, तेरा धन्यवाद देता हूँ। पिताजी के सम्मुख यीशु जी के नाम से पवित्र आत्मा की अगुवाई इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन। जय मसीह की, हालेलुया। कल मिलेंगे हम सात से आठ में और सॉरी आठ से नौ में, प्रेज द लॉर्ड. और नौ से आठ से नौ में प्रभु के कलाम को हमारे भाई बहन लेके आएंगे और दस से साढ़े दस में हम फिर मिलेंगे, मुलाकात करेंगे। आप सबों को जय मसीह की, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रभु की बातों को मुझे और आपको सीखना है। Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sister, thank you sister. मैं उनको मैसेज दे दूंगा अभी अंदर जाके आपका। प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की, हालेलुया।